सारा पड़ाम मैं हूँ उपेंदर राय हस्तक छेप में आपका स्वागत है कोरोना संकट के बीच 20 लाख करोण के आर्थिक पैकेश से देश की अर्थ विवस्ता को कितनी गती मिलेगी आज इसी मुद्धे पर बात करेंगे भारत दुनिया के उन पांच देशों में इसे एक है जिसने कोरोना संकट से उबरने के लिए बड़ा आर्थिक पैकेश घोसित किया है इसी बीच बित मंतरी निर्मला सीता रमण ने पहले चरण में करीब 6 लाख करोण के बुष्टर डोज का एलान किया है इसमें सबसे ज़्यादा राहत MSME सेक्टर को मिली है इनके अलावा दूसरे सेक्टरों के लिए भी कई एहम एलान किये गए है कुल 20 लाख करोण के इस पैकेश से क्या देश की अर्थ बिवस्था पटरी पर आ जाएगी क्या देश आत्म निर्भर हो जाएगा क्या आपदा आउसर में बदल जाएगी आर्थिक पैकेश से लोगों का आत्म विश्वास कितना बढ़ जाएगा ये कुछ सवाल हैं जिनका जबाब हम आज के हस्तक्षेप में तलाशेंगे देश के विबिन बरगों को आर्थिक ववस्था की कडियों को 20 लाख करोण रुपिय का संबल मिलेगा 20 लाख करोण के आर्थिक पैकेश के पहले चरण में वित मंत्री निर्मला सीता रमण ने करीब 6 लाख करोण के पैकेश का एलान कर दिया है वित मंत्री ने आत्म निर्भर भारत के कुल 15 उपायों की घोशना की है इनमें सबसे ज़्यादा MSME सेक्टर के लिए 6 उपाय किये गये है उन्होंने आम करदाताओं को राहत देते हुए इनकम टैक्स रिटर्न फायल करने की समय सिमा बढ़ा कर 30 नमबर 2020 करने का भी ऐलान किया है बित मंत्री ने MSME सेक्टर के लिए 3 लाख करोण के गारंटी फ्री लोन का प्राविधान किया है इसके अतरिक्त 20 हजार करोण उन MSME को दिया गया है जो ज्यादा संकट में है साथ ही इक्विटी इन्फ्यूजन के रूप में 50 हजार करोण उन बड़े MSME को दिये जाएंगे जो अपना विस्तार करना चाहते हैं इसके साथ ही बित मंत्री ने बिजली बितरन कमपनियों के लिए 90 हजार करोण उन रुपए के राहत पैकेज की घोशना की है MSME को दिये गए कर्ज को लटाने के लिए एक साल की महलत दी जाएगी साथ ही गैर नौकरी पेशा लोगों को 31 मार्श 2021 तक टीडियस में 25 प्रतिसत की छूट देने का भी एलान हुआ है बित मंत्री ने नौन बैंकिंग फिनेंसियल कमपनीज को आंशिक क्रेडिट गरंटी योजना के जरिये 45 हजार करोण रुपए की नगदी उपलब्द कराने की बाद भी कही है इसके अलावा गैर बैंकिंग बित्य कमपनियों आवास बित कमपनियों और FII के लिए 30 हजार करोण रुपए के रिण का प्राविधान किया है इसके अलावा अगस्त महीने तक EPF अंशिदान के लिए 2500 करोण रुपए उपलब्द कराए जाएंगे आईए सुनते हैं बित्त राज्यमंत्री अनुराक ठाकुर ने क्या कहा ग्रेव अध्योग है इन सबका एक बहुत मत्व है बारा करोड से यादा लोगों को ये रोजगार देते हैं तो ऐसे कारोबार और व्यपार करने वाले विशेश तोर पर MSME सेक्टर जो है इसके लिए आज एक बहुत बड़ी खोशना है कि कोलेट्रल फ्री आटोमेटिक लोन तीन लाख करोड रपे का मध्यम सूक्षम लगू कुटीर और ग्रेव अध्योग को मिलेगा इसमें किसी को अपनी और से कोई गरंटी कोई कोलेट्रल देने की आवश्यक्ता नहीं है और इसका समय सीमा भी चार वर्श की होगी और पहले बारा महीने यानिके पहला एक वर्श उनको प्रिंसिपल रीपेइमेंट नहीं करना पड़ेगा और बारा महीने की इस पर छूट रहेगी बिजली वित्रन कंपनियों के आये में जो कमी भारी कमी आई है और लेंदारी जो इनकी कही राजियों से बड़ी है उसके कारण भी अभूत पूर्व नकदी प्रवा की स्थिती इनको देखनी पड़ रही है इन परिस्तितियों में आम भूकता को भी नुकसान ना हो बिजली उत्पादन करने वाले भी और बिजली वित्रन करने वाले भी इस अभूत पूर्व समस्या में कहीं उलज कर ना रह जाए इसके लिए 90,000 क्रोड़ पे का प्रावधान डिस्कॉम्स के लिए किया गया है करमचारियों को इसका लाब मिलेगा जब करमचारी का 12% हिस्सा भी और नियोकता जो नौकरी देने वाला है उसका 12% हिस्सा भी भारत सरकार देगी और ये कुल मिलाकर 25 क्रोड़ के लगबग का लाब इनको मिलेगा आगे बढ़ते हैं केंदर सरकार की ओर से घोशित 20 लाख करोण के पैकेज को लेकर कॉंग्रिस में मद्भेध हो गए हैं राजस्थान के मुख्यमंतरी अश्शोक गहलोत ने राहत पैकेज का स्वागत किया है और कहा है कि देर आए लेकिन दुरुस्त आए मिलिन देवडा ने भी पीम ने समय रहते आर्थिक पैकेज की घोशना की है यदि ये शावधानी से लागू किया जाता है तो हम एक मानुविय संकट ताल देंगे भारत की भूमिका और मेकिन इंडिया की छमताओं का विस्तार करेंगे कॉंग्रेस के बरिश नेता आनंद शर्मा ने भी आर्थिक पैकेज का स्वागत किया है जबकि कॉंग्रेस प्रवक्तार अंदीप सुर्जेवाला ने कहा है कि घर वापसी करते लाखो प्रवासी मजदूरों को आर्थिक सहायता की जरूरत है उमीद थी कि आप इसकी घोसरा करेंगे लेकिन स्वरमिकों के प्रति आपकी अशमिदन शीलता से निराश हैं कॉंग्रेस नेता मनीश तिवारी ने कहा है कि पियम मोदी ने सिर्फ हेडलाइन बनाने की कोशिश की है केवल नंबर दिया है बीस लाख करोण का कोई ब्यावरा नहीं दिया तो कुल मिला करके जो कॉंग्रेस के कुछ नेता हैं जो इसको अच्छा कदम मान रहे हैं कॉछ ऐसे मान रहे हैं कि केवल हेडलाइन बनाने का काम किया प्रधान मंत्री ने खैर हमारे साथ मौझूद है पूर्व केंद्री वित्त राज्य मंत्री शिव प्रताप सुकल जी कॉंग्रेस नेता अलका लामबा जी और अर्थ सास्त्री यामिनी अग्रवाल और आकास जिंदल जी भी हमारे साथ मौझूद है इस चर्चा को आज हम लोग आगे बढ़ाएंगे कि 20 लाख करोन का जो पैकेज है वो क्या सिर्फ हेडलाइन बनाने के लिए प्रधान मंत्री ने दिया है या इसके पीछे बहुत गहरी रिसर्च है बहुत सोच समझ के सभी स्टेक होल्डर की राय लेकर के और MSME से लेकर संगठी छेतर से लेकर संगठी छेतर से लेकर बैंकिंग से लेकर, नान बैंकिंग से लेकर के, बड़े उद्योग से लेकर के, छोटे उद्योग से लेकर के, MSME से लेकर के, सब के हितों को साधने की कोशिस की गई है, सब का ध्यान रखने की कोशिस की गई है, इस पूरी चर्चा में आज हम इस बात को तलाशने की कोशिस क करेंगे इन सवालों को ढूढने की कोशिस करेंगे सबसे पहले वित राजि मंत्री शिव परताब सुकल जी से सवाल ले रहा हूं आप ये बताएं कि जो बीस लाख करोन का जो एक फीगर है पूरी दुनिया ने जो आर्थिक पैकेज घोसित हुए हैं पूरी दुनिया में उस प्रदान मंत्री ने कल देश के नाम संबोधित करते वे घोसित किया है आप क्या मानते हैं जिस तरीके से कुछ लोग इसकी अलोचना कर रहे हैं कि हाथ में क्या आया लोगों के हाथ तक क्या पहुँच रहा है ये बड़ा सवाल है जबकि टीडियस में आपने छूट दे द पैकेज में जोड़ दिया तो कुछ लोगों का नुमान है कि सरकार अपने पास से सतर हजार से एक लाख करोन रुपए दुबारा इन्फ्यूज कर रही है बाकी तो जो सरकार की ओर से सहुलियत दी गई है और सहुलियत के दौरान गवर्मेंट एक्स जेकर में जो पैसे जमा ह चाहता हूं कि ये पैकेज कितना ठोस है कितना दूरगामी है और आत्म निर्भर बनाने के लिए कितना काम्याब होगा कर दूं कि कल जब माने प्रदान मंत्री जी अपने विशे को रख रहे थे तो उन्हों ने यह नहीं कहा कि कि बीसला करोड जो मैं दे रहा हूं वह पिछला जो दिया है वह उसमें सम्लिस नहीं है उन्हों उन्हों ने बहुत साफ सब्दों में कहा था वह सम्लिस है कोई यह नहीं कहा था कि सम्रित में लोग यो क्या दिया अब अगर आप यह देखें तो आज मसमी सेक्टर को जब अबित मंतरी शीमतिन रिल्मला जी अपनी बात रख रही थी तो उन्होंने कहा कि तीन लाग करोड को नेटरल तो यह दिया तभी बात आई नब्बे हजार करोड पावर सेक्टर को उन्होंने यह करके दिया हात में क्याया अगर यह देकता चाहते हैं तो उन्होंने दो हजार रूपے के हिसाथ से अ가र देने का कम किया तो आट दसमून साथ करोड किसानों को दो हजार रूपए का भुबतान किया वह कहें कहें के खाते में गया उनके हाथ में गया जनधन खाते में जो सरकार ने देने का काम किया वो उनके हाथ में गया तो दो बातें इसमें आई है एक बात तो यह आई है कि आर्थिक ग्रिस्टी से उठाने के लिए और दूसरा यह आया है कि लोगों के हाथ में, ये दूरों बाते हैं, केवल आलोशिदा का विशा नहीं करना चाहिए, हम ये समझते हैं, ये निश्चित रूप से हर चीज पर एक एक विशा है, पर अगर बात हो, मुझे लगता है, अर्थसासी लोग और अच्छी तरह से इसको परिवासित कर सकते हैं केवल हम पार्टी के लोग ही भी शे नहीं आते हैं अर्थसासी और अच्छी तरह से जानते हैं, और और अच्छी बात रख भी सकते हैं, अब आप ये सोचिए, कि उन्होंने बावान हजार चैसर अच्छा बीबिटी के मादर्ण से एक तालिस करोर एकाउंट ओर को दिया, अठारा हजार करोर कीमत का जो राशन दिया, डालने दिया और सद्धिया वो भी सबए 69 करोर लोगों को दिया, तो ये जो हाथ में जा रहा है, वा हाथ में है उपन जी, जिसको लोग कहें कि हाथ में क्या है, दोनों देखा गया है, कि जैसे चाहिर सी बात है सर्कार किसी को भूखा नहीं रखना चाहती ये कोई भी सरकार ऐसी अशंवेदंशील नहीं है जो ये कहे कि हम लोगों को भूखा रखना चाहते हैं लेकिन लोग भूखे रह जाते हैं उसके पीछे हजार कारण गिनाये जा सकते हैं मैं सवाल अलका लांबा जी से ले रहा हूँ कॉंग्रेस का प्रतिधित्व कर रही है यहां पर अलका जी आप ये बताएं कि 20 लाख करोन का पैकेज प्रधान मंतरी ने घोशित किया है और ये कहते हुए कि पहले के जो राहत दी गई है जो इस्टिमूलस पैकेज लगा रहे थे कि 5 लाख से 10 लाख करोन के बीच का कोई पैकेज प्रधान मंतरी घोशित कर सकते हैं ऐसी स्थिति में प्रधान मंतरी ने पैकेज से भी ज्यादा कल जो अपने भासर में जोर दिया वो है भरोसे का पैकेज लोगों के मन में एक विश्वास जगाने की कोशिस की कि यह पैकेज तो मैं दे रहा हूं लेकिन इसके सहारे हमें और ज्यादा आत्म निर्भर बनना है अपने को मजबूत बनाना है और अब दूसरे पर आश्रित नहीं रहना है आपकी क्या प्रतक्रिया है 20 लाख करोन के राहत पैकेज पर और प्रधान मंतरी ने जो कुछ क कहने की कोशिस की उस पर उपेंद्र जी देखिए कल देश के प्रधान मंतरी जी को हम सब ने सुना आदे घंटे तक सुना और निकल कर आया कि चोथा लोगडाम होगा उसका रंग रूप अलग होगा 20 लाख करोड के पैकेज होगा जिसका खुलासा उस पैकेज को पिठारे देश की वितमंत्री खोलेंगी और अम सब की लजर अब उसके लग गईती की क्या होगा आज देड़ घंटा लगबाद देड़ घंटा मिर्मला सिता कमण जी वितमंत्री ने जब उस पिठारे को खोला तो हमारी पुर्व वितमंत्री पीचितंबरम जी ने उसका पूरा आ जाने इस 20 लाख करोड में उनके ये कुछ नहीं था अगर आप कहेंगे पुरानी घोष नहीं इसी 20 लाख करोड में थी कि जैसे अभी शुक्रा जी ने बताया कि हमने जंदर खातों में इतना डाला किसानों को हमने 2,000 डाला तो उसके इलावा तो चार लाख करोड का ही किषग yn कि अगर मैं बात कर ओ किस गड़ीड के खाते में इस जंगधन खाते में इस किसान के खाते में इसमिक खाते में कितना सीधा पैसा हो जए ओन कॉंगर्स दिया अलोचना मही सूझाव राहुल गांदी जी ने कुद का न्याय योजना केता है, 13 करोड मात्र 13 करोड ऐसे गरीब हैं, अगर डिर्क कैश प्रांसफर कर दिया जाए, 65,000 करोड मात्र, 6,500 तो पूरा एक महीना वो गजिल किसान अपना गुजात करता है, तब तक सरकार को भी समय मिलता है, अपने पैरों पे खड़े होने को यह कोई राहत नहीं, यह कर्ज की घोशना की है, आईए, कर्ज ले लीजिए, हमने 3 लाक करोड का अपने पुतिर लगू मध्यम जो हमार अलक जी आप्से एक सवाल ले राहा हूँ, हलाकि यह सवाल हमारे साथ 2 व्यवास्त्री है उनसे भी लिया जाएगा, लेकिन आपको एक सवाल आपसे ले रहाँ, बिसिकली जितने अर्थ शास्त्रियों ने यह सलाह दी, या समय समय पर बोलते रहे, लिखते रहे, सबका concern ये था कि अर्थ व्यवस्था पूरी तरह से ठप पड़ गई है हमारी अर्थ व्यवस्था की uniqueness है कि हम परचेजिंग पावर रखने वाले देश हैं हमारे पास purchasing power के कारण ही हमारी uniqueness के कारण ही दुनिया की कंपनिया हमारी तरफ रुख करती हैं आती हैं आज के date में लोगों के job न जाएं लोगों के pocket में किसी भी तरह से पैसा पहुँचे उद्योग धंदे बंद न हो ताकि future में unemployment न हो तो ये भी कुछ ऐसी चीजें हैं जो ग भी तरीके से उद्योग धंदों को मरने मत दीजिए unemployment मत होने दीजिए liquidity उपलब्द कराईए बैंकों का ध्यान रखिए MSME का ध्यान रखिए इस कारण मुझे लगता है कि जाहिर सी बात है कि केवल असंगठी चेतर के गरीब स्रमिकों के उपर centralized ये package नहीं है लेकिन सब का रखने वाला package है इसमें थोड़ा दिमाग तो लगाया गया है इस पर आप क्या कहेंगी उपेंदर शी आपने बिलकुस सही बात पकड़ी है कि purchasing power आप आप हम जो न्याई लोजना की बात राहूल गांदी जी करते रहे पिचातर सो अचाथाथाथाथाथाथाथाथाथाथ अगर डार देंगे हर एक के खाते में सीधा तो बैंक से पैसा निकाले और चेज करेगा वो पैसा सिस्टम में विवक्ता में आएगा खरीदारी बढ़े जी पैसा सिस्टम में आएगा और जिसमें जो है संट्रिक गरीड हो ठीजिए सड़कों मजदूर है सुप्रिम कोट म उन्हें का किसी बात अगले पैकेज में करिएगा उन्होंने इस बात को बेरोजगारी को टाल दिया उन्होंने प्रिचेजिंग पावर को कैसे हम लोग लोगों को पैसा सीधा दे ताकि वो मार्केट में जाएं और पैसा करें पारोड के करीज चोटे दुकानदार हैं उनक अलका जी हमारे साथ दो अर्थ शास्त्री भी हैं प्रोफेशर यामिनी अगरवाल और आकाश जिंदल लेकिन उन लोगों से सवाल लेने से पहले एक रिपोर्ट दिखाना चाहूंगा अपने दर्शकों को कोरोना संकट में प्रधान मंत्री नरे निर्मोदी ने जो 20 लाग करोण के राहत पैकेज की घोशना की है वो दुनिया के सबसे बड़े आर्थिक पैकेजों में से एक है कोरोना वाइरस के प्रकोप और लॉकडाउन के कारण अर्थ व्यवस्था को हम हुए नुक्सान की भरपाई के साथ देश को आत्म निर्भर बनाने की दिशा में ये पैकेज मील का पत्थर साबित हो सकता है ये मील का पत्थर कैसे साबित होगा देखते हैं इस रिपोर्ट में कोरोना संकट में अर्थ व्यवस्था को आत्म निर्भर बनाने के लिए 20 लाख करोड का आर्थिक पैकेज कई मायनों में एहम है GDP के लिहाद से भरत का ये राहत पैकेज दुनिया में अब तक खोशिप आर्थिक पैकेज में पांचवा सबसे बड़ा पैकेज है कोरोना महामारी से ध्वस्थ वी अर्थ व्यवस्था को उबारने के लिए दुनिया का सबसे बड़ा आर्थिक पैकेज जापान ने दिया जो वहाँ की GDP का 21.1 पीसदी है जबकि 13 पीसदी के साथ अमेरिका दूसरी स्थान पर है स्वीडन ने अपने कुल GDP के 12 पीसदी के बराबर रहत पैकेज दिया है जो की तीसरी स्थान पर है और 10.7 पीसदी के साथ जर्मनी चौथ स्थान पर है GDP के गरीब 10 प्रतिशत रकम के बराबर का रहत पैकेज का एलान कर भारत दुनिया में पांचवे नमपर पर है प्रधान मंत्री नरेंद्र मूदी ने रहत पैकेज का एलान करते हुए सपष्ट किया कि कोरोणा काल में जो भी आर्थिक भूशनाई की गई है उनको मिला कर ये पैकेज 20 लाख करोड का होता है वित्मंत्री निर्मला सीतारमन ने मार्च महीने में परीब एक दशमलव साथ शुन्ने लाख करोड के रहत पैकेज का एलान किया जिसमें गरीबों के लिए मुफ्तराशन के अलावा महिलाओं और बुजर्गों के लिए नकट सहायता समेथ कई स्कीम लागू की गई थी इसी दोरान रिजर्ग बैंक ने भी व्यासदरों में कटोती और उद्यगों के लिए किस्तों के वुटान में तीन महीने की राहत जैसे उपाईों की घूश न किती रिजर्ग बैंक की ओर से एक हुशित ये सभी उपाई साड़े 6 लाख करोर रुपए के खरीब बैठते हैं जो कि जीडीपी का तीन दशमलब दो फीसदी है इसका मतलब ये कि 20 लाख करोर के आर्थिक पैकेज में से खरीब 8 दशमलब 2 शन्य लाख करोर के राहत पैकेज का एलान पहले ही हो चुका है जो जीडीपी का खरीब 4 फीसदी है बाकी 6 फीसदी पैकेज को चरणबर्ध तरीके से लागू किया जा रहा है सवाल ले रहा हूं मैं यामिनी अगरवाल जी से यामिनी जी जिस तरीके से 20 लाख करोर के आर्थिक पैकेज को ले करके कॉंग्रेस पार्टी में दो मत बन गया है और साथ ही साथ जिस तरीके से इस पैकेज की बड़ी बेशबरी से प्रतिक्षा की जा रही थी कि भारती अर्थ विवस्था को चलाए रखने के लिए अनिम्प्लाइमेंट को रोकने के लिए लोगों के पॉकिट तक पैसा पहुचाने के लिए उद्योगों को जिंदा रखने के लिए बड़ा जरूरी है ये पैकेज आज आपने निर्मला सीतारमण जी को जरूर सुना होगा आप क्या मानती है कि जो नुकसान इस करोना वाइरस पैंडेमिक महामारी के कारण देश को हुआ है पूरी दुनिया को हुआ है अगर भारत की बात किया जाए तो ये जो आर्थिक पैकेज घोसित हुआ है और उसमे जो छे लाख करोन रुपए के बारे का जो प्लान दिया है निर्मला सीतारमण जी ने वो कितना कारगर होगा हमारी रुकी हुई अर्थ वेवस्था को गती देने के लिए जी बहुत अच्छा आर्थिक पैकेज और स्टिमिलेस किया है कोशिश की गई है कि कुछ इंपोर्टन कंसर्न को देखा जाए जिसमें से सबसे जादा इंपोर्टन कंसर्न था छोटी और मजोलिया कंपनियों को बचाना जो इस लॉकडाउन की विजा से काफी हद तक क्रेजिट पहुचाना और उनके पास इकुटी इन्फूजन करना पचास अजार करोर का और जो है कोशिश करना की उनकी जो विवस्ता है उसको टेक्नलोजी कली ओरियेंट करना चाहे वो इस सर्विसेस के दुआरा हो चाहे वो कोशिश की गई हो कि जो ग्लोबल टेंडर है वो 200 करोर तक नहीं पर्मिट किये जाएं गर्मेंट प्रक्योर्मेंट में और MSME के भागिदारी बढ़ाई जाए इसके दुआरा कोशिश की गई है कि जिसने भी MSME इसको है उनके पास पैसा एक तो पहुँचे और एक उनके पास टेक्नलोजी पहुँचे और सुविदा प जिसके अंदर मानना है क्योंकि MSME हमारा लाजस्ट इंप्लॉइमेंट बेस है अगर उसको सपोर्ट किया जाता है तो सीधे तोर पे लोगों तक पैसा पहुचाया जाएगा उनकी जौब को सुरक्शित किया जाएगा और साथ ही साथ कोशिश की गई है कि गोश्णा की गई थी उसमें डारेक्ट बेनेफिट ट्रांसवर के तुरूँ पैसा पहुंचाया गया था याँ फार्मर्स को पैसा दिया गया था या फिर कोशिश की गई थी कि राशन पहुंचाया जाए वहां एक स्कीम रखी गई और उसके साथ साथ इंप्लॉइमेंट को 2% करने के लिए जो लॉग डाउन की विजासे सबसे ज़ाइन करने के लिए जो लॉक डाउन की विजासे सबसे जुदाधा एपक्त होते उसके साथ support किया गया MSME को यामनी जी सब्सक्तरju सब्सक्राइब刚 35,000 करोण से 55,000 करोण रुपए तक रोज का नुकसान है पूरे देश के संपूर्ण लॉकडाउन में चले जाने के कारण और एक अनुमान भी लगाया गया था कि करीब 20,000,000 करोण से 25,000,000 करोण रुपए के बीच का नुकसान अल्रेडी हो चुका है गवर्मेंट टेक्स चेकर को या पूरे बिजनेस को ऐसी इस्थिती में प्रधान मंत्री ने जो आत्म निर्भर होने की बात इस पैकेज के सहारे कही है आपको नहीं लगता कि ये पैकेज तो सिर्फ एक भरपाई मात्र है आत्म निर्भर तो सिर्फ अपने होसले के दम पे हुआ जा सकता है अपने उत्साह और अपने दम के उस पे हुआ जा सकता इस पैसे के दम पर तो आत्म निर्भर नहीं हुआ जा सकता क्या कहना आपका जी मेरा मानना है कि 10 प्रतिशत GDP का खर्च करना और लोगों तक क्रेडिट को पहुंचाना एक बहुत जरूरी चीज़ है NBFC या बैंक्स जो लिक्विडिटी क्रंस से प्रॉब्लम में थे उन तक री फनांसिंग की फैसिलिटी RBI ने पहुंचाई CRR के rates कम किये administrative reliefs दिये गए लोगों को ये पहुंचाना बहुत जरूरी था जहां तक नुकसान की बात है जो करोना वाइरस की विज़ा से हुई है या लोगडाउन की विज़ा से हुई है वो नुकसान जो है लोगों की जान बचाने के लिए जरूरी था या वो एक cost incur करना जरूरी था ताकि देश में stage 3 तक करोना वाइरस ना फेले और जिसका नुकसान बहुत ज़ादा होता और जो देश को बहुत पीछे खेल देता अपनी economic development में इसलिए कोशिश की गई है कि जो lockdown है उसके तहट stage 3 का जो जिसकी विज़ा से करोना बहुत ज़ादा बढ़ सकता था और लोगों की जिंदगियों से खेल सकता था उसको रोका जाए और लोगों तक आर्थिक चीज़ें पहुँचाई जाएं जैसे credit है जैसे liquidity है ताकि economy का च चले और 10 प्रतिशत काफी होता है economic stimulus देने के लिए और लोगों तक ये विश्वास दिलाने के लिए कि सरकार आपके साथ है यामनी जी बहुत बैतर सवाल बहुत देर से आकास जी प्रतिक्षा कर रहे हैं आकास जी आप से सवाल ये ले रहा हूं कि जिस तरीके से आर्थिक package को घोशित करने में कुछ देरी हुई है उसके पीछे कई अर्थ शास्त्रियों का ये भी मानना था कि अगर बड़ा package सरकार घोशित करती है तो जो फीच और standard और पूर ने जो अपनी जंग से एक लेबल उपर rating रखी हुई है उस कारण हमारा जो GDP versus जो debt ratio है वो काफी बढ जाएगी जिसके कारण से FII तुरत जो लगतार selling कर रहे हैं पहले से ही वो और ज्यादा selling करेंगे और भाग जाएंगे और जो invest जो हम attract कर सकते थे जो हमारा bargaining potential था उस bargaining potential को हम lose कर जाएंगे इस कारण से प्रधान मंत्री ने वक्त लिया और बहुत सोच समझ करके बहुत ज्य पहुत बढ़िया सवाल पुशा आपने उपिद्र जी जो सरकार ने किया है बहुत ही intelligent तरीके से आम आद्धी को benefit पुचाने की कोशिश की गई है आप ये चीज आपने सबसे बहरे उठाई थी मीडिया में कि अगर सरकार अपनी जेब से निकाल के इतना पैसा दे देती है तो हमारी rating का क्या होगा आज सरकार ने बहुत एक intelligent attempt की है सरकार ने अपनी जेब से कुछ नहीं दिया है सरकार ने मात्र एक support का रोल प्ले किया है कि अगर MSCB बोरो करता है बिना collateral की तो सरकार गरंडर के रूप में खड़ी रहेगी अब इससे क्या है साप भी मर जाए और प्लाठी भी ना तूटे MSME वाले जो industrialist हैं उनको loan मिल जाएगा उनको liquidity मिल जाएगी उनके हाथ में पैसा आ जाएगा और वो पैसे से हर MSME के साथ 20, 40, 100, 200 मैजूर भाई जुड़े हुए उनका फाइदा हो जाएगा liquidity हो जाएगी और पैसे की तिल्लत खत्म हो जाएगी औ और इसमें सबसे intelligent चीज़ यह है कि सरकार अपनी तरफ से कोई पैसा नहीं डाल रही है यह पैसा लेंड किया जाएगा banks की तरफ से सरकार मात्र एक facilitator के रूप में एक guarantor के रूप में खड़ी हो रही है तो यह बहुत ही intelligent और creative planning है कि आपने जो है लोगों को benefit भी दे दिया आप आदमी को benefit दे दिया MSME को दे दिया और कहीं पे उसकी वज़ा से आपने कोई करजा नहीं उठाया सरकार को उसके वज़ा से कोई बहुत ज़्यादा borrowing नहीं करनी पड़ी यह एक intelligent और creative planning है और मैं सरकार को मुबारक बात देता हूँ कि ऐसे समय में इतनी बढ़िया planning की गई है दूसरा चीज़ और बता दू यह एक बड़ा practical solution है और आज की विवारी को देखते हुए देशी वाशा का इस्तिमाल करूँगा एक रामबान दबा है देखिए आज MSME को क्या था किसी भी व्यपारी से बात कीजिए मैं economic terms को अलग छोड़ के बात कर रहा हूं वो कह मज़ूर को हम कैसे मदद कर सकते हैं तो वो हमारे मज़ूर भाईयों को रोजगार मिलेगा देखिए आज स्थिती क्या है आनिंप्लॉयमेंट 27.1% पे है आज की तारीक में Center for Monitoring of Indian Economy का डेटा है विकास कोविड की वज़ा से आनिंप्लॉयमेंट बढ़ा हुआ है दूसरी तरफ हम देखें आये लो जो यूएन की बॉड़ी है वो यह कहती है कि 40 क्रोड इंडियन वर्कर्स कुड़ भी पुष्ट डीपर इंटू पॉवर्टी तो ऐसे में आम मज़ूर के साथ खड़े होना हमाली ड्यूटी थी आपने बिल्कुर सही का ओपेंदर जी आज बाकले करेंगे तभी डिमांड और कंजम्चिन बढ़ाने का फायदा है अगर यह चीजब लॉक्डाउन चल रहा था मालीजे 5 अपरेल 8 अपरेल को किया जाता लोगों के हाथ में पैसा भी आ जाता तो लोग जाके खर्श ना कर पाते इंडस्ट्रिलिस को लीकुरिटी भी मिल जा तो ऐसे में हम एक पैसा हिंदोस्तान में ला सकते हैं अमेरिका हो यॉरप हो या इवन जो चीन के परोसी मुल्क हैं चाहे जपान हो चाहे साथ कोरिया मेरे साब से बहुत संभावना बनती है कि वहां से पैसा आएगा विकास हमारे प्राइमिस्टर साब ने बहुत अच्छ वक्त हो चला एक ब्रेक का हम चर्चा को जारी रखेंगे आप सभी हमारे साथ जुड़े रहें एक पहुछ छोटा सा ब्रेक ले रहें तुरंत वापस लोटेंगे ब्रेक के बाद आप सभी का स्वागत है कोरोना संकट में आर्थवेवस्था को आत्म निर्भर बनाने की चुनवती है और इसके लिए सरकार अपना पूरा जोर लगा रही है लेकिन करीब पचास दिन से थप पड़े वो द्योग धंधों को फिर से खड़ा करना आसान भी नहीं एक अनुमान के मुताबिक लॉकडाउन पीरियड में देश की एकॉनमी को करीब 25 लाख करोन का नुकसान हो चुका है और ये आंकडा 40 लाख करोन तक पहुँच सकता है जो कि जीडीपी का करीब 20 फिसदी होगा अगर आगे लोगडाउन नहीं बढ़ता है तो भी हालात सामान होने तक नुकसान का ये आंकडा 40 लाख करोन तक होट सकता है जो कि जीडीपी का करीब 20 फिसदी है अगर पृतिवेक्ति नुकसान का अनुमान लगाया जाए तो ये हर भारतिये पर करीब 15,000 रुपे बैठता है। दुनिया भर की रेटिंग और मॉनेटरी एजेंसियों ने भी दुनिया के तमाम देशों की तरह 2020-21 में भारत के विकास दर में भी बड़ी गिरावट का अनुमान लगाया है। सरकारी खजाने पर भी दबाब बड़ा है। आर्थे गत्विदियां ठप होने से टैक्स की आमदनी नहीं हो रही है। GST की कमाई जो हर महीने करी एक लाख करोड थी वो अब 30,000 करोड से भी नीचे आ चुकी। ऐसे में सरकार के लिए चुनोतियां बढ़ गई है। ताजा अकणों की मुताबिक GDP को हर दिन 40,000 करोड का नुकसान हो रहा है। कोरोना ने जिन उद्योगों को सबसे जाना चोट पहुचाई है। उसमें सबसे उपर पर्रिटन, होटन और रेश्टूरेंट सेक्टर है। Federation of Association in Indian Tourism and Hospitality ने पर्टन उद्योग को करीब 10,000,000 करोड रोपे का नुकसान का अनुमान लगाया है। बात करें ट्रक और लोकल ट्रांस्पोर्ट की तो इस सेक्टर में अब तक 2,000,000 करोड के नुकसान होने की बात कही जा रही है। इसके अलाबा करीब 6 करोड लोगों को रोजगार देने वाले रियल स्टेट सेक्टर को 1,000,000 का नुकसान का अनुमान लगाया है। जानकारों के मताबिक 22,000,000 से जादा लोगों को रोजगार देने वाले अबियेशन सेक्टर को लोकडाउन प्रियर में करी 25,000 करोड के नुकसान का अनुमान है। खबर आ रही है कि PM केर फंड जिसको ले करके राहूल गांधी ने कई सवाल उठाए थे। आज PM केर फंड से 3100 करोण रुपए का हिसाब प्रधान मंत्री का रियाले ने ट्वीट के जरिये दिया है। 300 करोण रुपए आवंटित करते हुए प्रधान मंत्री ने करोणा वाइरस से बचाव को लेकर उठाए गए कदमों में उप्योग किये गए पैसे का हिसाब दिया है। 2000 करोण रुपए वेंटिलेटर खरीदने के लिए, 1000 करोण रुपए प्रवासी मजदूरों के लिए और 100 करोण रुपए वैक्सीन बनाने के लिए प्रधान मंत्री ने पीम केर्स फंड से जारी किया है। प्रधान मंत्री जितनी बार भी देश वासियों से अपील करते हैं तो जाहिर सी बात है कि उस अपील के लिए वो प्रापर अपने को जबाब देह भी मानते हैं। करोण रुपए वेंटिलेटर को खरीदने में, 1000 करोण रुपए प्रवासी मजदूरों के लिए और 100 करोण रुपए वैक्सीन को डेवलेप करने के लिए उनकी तरफ से दिया गया है। ऐसी स्थिती में आपको नहीं लगता कि एक बड़ा कमजोर मुद्दा कॉंग्रेस पार्टी की तरफ से उठाया गया था। क्योंकि PM Care Fund में तो जितने पैसे आये थे, एक एकाउंट में आये थे, और जितने पैसे आये थे, एकाउंट के जरिये ही आये थे, देर सबेर उसका हिसाब तो सामने आना ही था। उपेत्र जी, राहूल जी ने जो प्रश्न किया था, वो जानकारी हमें कॉंग्रेस को नहीं चाहिए थी, वो देश का पैसा PM Care में इस आकदा के समय पर दान में लिया जा रहा था। लेकिन कहां खर्च किया रहा है, यह देश जानना चाहरा है, विपक्ष मात्र जन्ता की आवाज बन कर सत्ता से प्रश्न करता है, और जो उसका धर्म भी है, हम लोकोंने चालिस दिन के बाद प्रदान मंत्री जी अभी भी यह नहीं बताया होगा, कि कुल कितना फंड आया ह अब कहां खर्च करने है, चालिस दिन के बाद मैं कहते हूं यह देश की जन्ता की विपक्ष की जीत है, कि जो परदान मंत्री 2014 के चुनावों में सत्ता से उस समय मनमों सिंगी से पूप से थे भार्शन वाइबल हो रहे हैं, आप बेखिए क्यों पर जन्ता का पैसे का हिसा अब जन्ता से लेना चाहिए नहीं लेना चाहिए भायों बैनों बताओ, जब देश मांग रहा है तो आप करते हैं, पारदर्शिता कहां की, पारदई कहां की, हम तो यह कह रहे थी कि जब रेल दिभाग 155 करोड, रेल मंत्राले तियं के अरपंड में देना सकता है, तो क्य मजदूरों को घर तक पहुंचाने के लिए निश्चुन विट रेंपी टिकट पर वस्ता नहीं कर सकता था, मजदूरों से पैसे वर्स्म ले गए, पिर कहा गया, पचास्ती पर्टिचर केंदा देगा, पंदरा सब्सक्रा दो अराज्य सब्सकारे देंगी, लेकिन 155 अर्टिच का धरम था, जो हमने किया है, और आज मुझे एक कुची है, कि जन्ता की आवाद विटपक्ष गूजा राहुल गांधी जी के सामने परदानमंत्री जी को जुखते हुए आज 40 दिन के बार, पीम केरफंड के कुछ अजार करोड का खुनाता करने पर मजबूर हो Walking, यह सवयच भदा बादा गयाँ चाल आज देर से धिख फ्र उगजड के जाता हुट कूरी तह पूरि था से पर दस्तायां में लाँच प्रश्म स्वभावी कोशिश कुछ करते हैं या बताने में धेरी करते हैं तो स्वभावी करते हैं विपक्ष का धर्व जलता की आवाज को अलका जी आप से एक सवाल मैं दूसरा एक सवाल ले लेता हूं कॉंग्रेयस कमेटियों को कहा गया था कि मजदूरों को भेजने के लिए पैसे का प्रवंद करेंगी कहीं कहीं कॉंग्रेरिस कमेटियों ने चीफ से करेटरी के आँं जाके चेक और पैसा जमा भी कराया आप लोग ओफिशियल इसपोक्सस परसन हैं कॉंग्रेस पार्टी के आप लोग टीवी चैनलों पर जाते हैं बात करते हैं क्या ये जानकारी इस समय आप दे पाने की स्थिति में है कि कॉंग्रेस कमीटियों ने देश भर में कहां कहां मजदूरों के लिए कैसे कैसे मदद पहुचाई उनकी यात्रा के लिए उपेंदरिची दो मैई को रेल्बे मंतराले का लाइटर जारी होता है जिसमें कहा जाता है कि राच्य सरकारें जहां से मजदूरों को चलना है और जहां पहुच नहीं भाते कर ले हमें यह बता दे और रेल वंतराले कोई जिक्र नहीं था मजदूरों से तुरा वसूल आ जा रहा था वो मजदूर जो बेरोज़गार वो चुके थी घर चूटे हुए तो जो सड़कों पर मीलों चल रहे थे उनसे वसूल ही जा रहे थी तीन तारीक को श्रीमती सोनिया गांधी जी ने कॉंग्रस ने सम्मेदना दिखाई और कोंग्रेस के तारेकरताओं को हमारे करनाट का को में अलका जी मेरा सवाल यह था कि किस-किस कॉंग्रेस कमिटी ने क्या मदद की मतलब जो कोई छोटी बड़ी मदद की गई विए उसके बारे में कोई जानकारी वैं बिलकुल देश में जितने भी राज्जिय तो देश के हमारी पूरी प्रदेश कॉंगरस रिकायों ने अपने पैसे से, अपने खर्चे से, अपनी पॉकेट मनी से, हम सब ने कंट्रिब्यूट किया, कर मुझे भी का गया, कि तीम मजदूरों का आथ को जो है, पांसो छे सो प्रती मजदूर की टिकेट का देना है, हम ल सबसे कम है, सबसे ज़्यादा पूरे अचैसी तब पीछ में सबसे जादा एक्साइज गूति, तब पेट्रोल घूजल पे, केंदर की भाजपासर का रुषूती जबांद सबसे कम है, कहा जारा है भो पैसा, आप को करोडों प्ल्नर के वार्द में आ तरों को को किसी दरह क महीने का एक बार जंदन खाते जिनके उनके डालने को गाता तेरा करून लोगों के 65,000 करून का रिसापन अलका जी सवाल मैं सुपरताप शुक्ले जी से ले रहा हूं चुकि भारती जन्ता पार्टी के बहुत ही बरिश्ट नेता है मेरा सवाल है कि मजदूरों के हालात को ले अपने घरों तक कहीं पहुंचे हैं कहीं पहुंच रहे हैं स्रमिक स्पेसल भी चलाई गई देर से चलाई गई लेकिन एक सवाल उठकर खड़ा हो रहा है कि वो राज्य सरकारे हो या केंद्र सरकार हो सरकार नामक संस्था पर से मजदूरों का भरोसा उठता हुआ पिट्टी में मरना चाहते हैं अपने माबाप के सामने मरना चाहते हैं अपने गाँवालों के साथ रहना चाहते हैं घर वालों के साथ रहना चाहते हैं आपको नहीं लगता कि ये कहीं न कहीं उनका मन और दिल तूटने की तरफ इसारा करती है बात सवाल का सही जवाब देना चाहिए मुझे लगता है कि पहले मैं आप सी बात को रख दूँ भारती जन्ता पार्टी की जो सरकार है राज्य की रही है सबसे पहले उत्तर प्रदेश में मुख्यमंत्री होगी आधित तिनाथ ने स्रमिकों को लाने का काम किया उसकी बरी आलोचना भी लोगों ने कर दिया कौंग्रेस ने थी कर दिया था मद्यपरदेशों ने किया अधिनिय क्व्यमंत्रेशों ने किया बाद में नितीश कुमार जी ने इसका प्रपोजल दिया कि ट्रेनों से बेजा गया इस लाग जाओन में फिजिकल डिस्टरंसिंग के नाते निश्ट रूप से कहीं कहीं लोग सोच जाए ते कैसे किया जा बेजा जा कि न भेजा जा जा और रेला चली और लेकर के गई लगबग क्यार लाठ मजदूर जो है रेलों से अभी तक अपने अपने असाथ पर पहुंचे ठीक है राजनैसिक डल होने के नाते कूटनितिक प्रियत्न भी करना चाहिए जो अलकाजी अभी कर रही थी लेकिन मुझे लगता कि कहीं अगर उन्होंने ये देखा होता तो सबसे पहले मजदूरों से पैसा लेने की बात आई तुम्हा रास्ता में आई बहारास्ता में सरकार काले समर्थित है कि उसे नाची तो उस पर देखना चाहिए इसी भी भारती जनता पार्टी सासित राज्य से यह नहीं आया कि पैसा लिया गया करनाटका में एक जगा बिशे उठेल हम अलकाजी में बता रहा हूँ उठा तुरंत उसको यह किया गया में नितीजी ची ने भी कहा कि हम प्येमेंट कर रहे हैं हम अपने चला है मज्डूरों को वह भी देंगे भातव रुपय 00-08 भी तेंगे इस है कि आज जगा उनको शेल्टर दिया जा रहा है जगा जगा उनको भोजन दिया जा रहा है रोकने का प्रयत्न किया जा जितने रुक जा रहा है उसको जरूर रोक रहे हैं जो नहीं रुके हुए वो चल दिने हैं आब मज़दूरों को उनको भेजना चाहिए। स्वामिक ट्रेन भेजी जा रही है और स्वामिक ट्रेन में लोगों को भेजने का काम यह कर रहा है इधर तो जो है बिहार ने भी और उत्तरप्रदेश ने भी महारास ने भी सभी मुक्रवंतियों ने इस बात को कहा बही जो लोग अभी नहीं गया है वो रूख है क्योंकि अब उद्योग भी चलने वाले है तो उस उद्योग की सिती में उनको नौकरी भी मिलेगी कल ही के इंटर्वियू में आपको पता लोग आओगे कि पटना से कुछ लोग दिल्ली के लिए चले मजदूर उन्हों लेका जी मैं जा रहा हूँ आप काम करने के लिए जा रहा हूँ तो तूरा बात है हो रहे हैं कि मजदूर परिशानी में है तो उस परिशानी को भी देख है तो जाने वालों की संख्या 99 प्रतिसत है अलका जी बहुत देर से कुछ कहना चारी है अलका जी बताएं नहीं मैं कहाने की उनकी स्वास्त मैडिकल के टैंप लगा कर उनको मदद उनके ठैने के लिए शीविर कोरा जूट है हमने कहीं लाखों मिलो लाखों मजदूरों को मिलो पैदल चलते हुई और उंगाबाद में तो महरास्ट्रा में ट्रेन के नीचे आके सत्रा लोगों को जान गए सड़क पे मजदूर जा रहे थे भैमा पिता जो है उसके हाथसे में साइटी पे चले गए और बच्चे दोनों आनाद हो गए हमने कोई शीवर नहीं देख लाखों मजदूर आज को मजदूर सड़कों पर है और आप लिए उद्योगों को जो आपने लगू चोटे उद्योगों को जो कार्द ले लिए बैंक से जाका जी अलका जी देखिए अब तो एन नरायन मूर्ती इनफोसिस चेर्माइन ने कहा था कि भूख से ज्यादा लोग मर जाएंगे कोरोना से मरने के बजाए और 90 लाख लोग इस देश में अलग अलग बिमारियों से मर जाते हैं तो ये एक एक चीज निकल के आई है सब इस बात से सहमत है कि हमें कोरोना के कांट्रेरी ये भी बात देखनी पड़ेगी कि जिस तरीके से लोग दम तोड़ देंगे भूख से वो ज्यादा दर्दनाक और खतरनाक होगा शिव प्रताप शुकली जी के पास आ रहा हूं सर बहुत संचेप में अपनी प्रतक्रिया दीजिए हम अपने प्रोग्राम के अंतिम चरण में अब पहुँच चुके हैं कि हमारे लिए जन महत्पूर है प्रदान मंत्री जी ने साथ साथ ये कहा जान है तो जाहन है इसना ते जन हमारे लिए बहुत महत्पूर है और उस जन के किसी भी इस्तिती में जा करके भारत प्रताप के प्रदान मंत्री ने कहा है कि हमें कितना भी पैसा खर्च करना पड़ेगा तो हम करेंगे अभी जो बीस लाट करोर की बात आई है जीजीपी का दस परसेंट वह इसी के लिए है कि इंडरस्टी भी उठ है मजदूर के लिए भी हो लोग विकास भी हो लेकिन साथ साथ हम भूखे ना रहा है इसका भी प्रबंद किया जा मैं समझता हूँ कि यही उप्विप्तता जो आज कर आज मानली प्रधान मंत्री जी ने किया है उन्होंने हर सेक्टर को चूते हुए जैसे जिंदल जी ने बता आकास जिंदल जी के पास जा रहा हूँ आकास जी जिस तरह से असंगठी छेतर के मज़दूर पलायन कर चुके हैं शहरों से बहुत बड़े पैमाने पर आपको लगता है कि इस्टिमूलस पैकेज मिलने के बाद भी एक बड़ी चुनवती सरकार के सामने और उद्योग धंधा चलाने वाले लोगों के सामने कुछ महीने तक रहने वाली है वो असंगठी छेतर के मज़दूरों के चले जाने के कारण क्योंकि पैसा आज आएगा लेकिन काम करने वाले लोग नहीं आएंगे तो क्या होगा जैसे मुंबई में आप सहर खोल दीजिए लेकिन अगर मुंबई में लोकल नहीं चलेगी तो 8 मिलियन लोग यानि 80 लाख लोग ट्रेनों से कम्यूट करते हैं जिस दिन आप लोकल खो मेरे तो मन की बात कह दी है मेरा यह मांना है कि मजदूर भाई यहां से गए क्यूं मेरा यह मानना है जितनी झालज मुझे मुझे मजदूर भाई ​и लोकल की बाथ कहिए अपने दिली की मेट्रों की बात कहिए है वह एक बहुत बड़ा चेलेंज है उपंद्र जी हमारे सामने कि उसको हम कैसे टेकल कर पाएंगे दिल्ली और मुंबई को अगर चलाना है तो वहां यहां लोकल बस यहां लोकल बस और वहां लोकल ट्रेंश चलानी तो कहीं ना कहीं इसके लिए हमें कोई इनोवेटिव प्लैनिंग करनी होगी कि सोशल डिस्टेंसिंग बांगता हूं मुंबई की लोकल की बात करें तो मैंने खुद उसमें यात्रा की हुई है वहाँ सोशल डिस्टेंसिंग शाय प्रक्टिकली पॉसिबल ही नहीं है जिस तर मजदूर भाईयों को भी रोजगार चाहिए इंडस्ट्री को मजदूरों की रिक्वार्मेंट है तो कहीं ना कहीं आउट आफ दर प्लानिंग करनी पड़ेगी कि मजदूर भाईयों को रोगा जाए उनको इंडस्ट्री आकास जी यामनी जी से एक छोटा सा रियक्शन ले किया गया है आपको नहीं लगता कि MSME के लोग जब बैंकों तक जाएंगे पैसा लेंगे इस पूरे प्रॉसेस में जितनी भी जल्दी की जाएगी उस जल्दी में भी करीब करीब महीना दिन के आसपास लग जाता है तो कहीं न कहीं जून समाप्त होते हुए दिखेगा और इस बीच मजदूर भी नहीं है तो ऐसी स्थिती में आपकी क्या राय है कि एकॉनमी को गती देने का जो प्रयास किया गया है वो गती कितना तेजी से हम पकड़ पाएंगे जी आप देखें गती जो दी जा रही है वो एक slow और gradual process में दी जा रही है धीरे धीरे दी जा रही है और economy को धीरे धीरे खोला जा रहा है जिसके तहत MSME को अगर automatic route में पैसा पहुंचाने की कोशिश की गई है ये भी कोशिश की गई है कि sectors को जितना अलग-अलग sectors को चाहे हो डिसकॉम हो या और NBFC हो उन सब सेक्टर सक पैसा मुहिया कराया जा सके ताकि एक confidence build-up हो तो जिस तरीकी से धीरे धीरे जैसे जैसे economy खुलेगी वैसे वैसे श्रमिक वापिस अपने जगा पर आएंगे और जो economy का चक्का है जैसे consumption का pattern है वो बढ़ेगा और demand बढ़ेगी और उसी के तहट economy अपनी गती पकड़ेगी अभी भी माना जा रहा है IMF और World Bank के द्वारा कि भारत एक fastest growing economy है 1.9% growth lockdown के बाद भी एक अच्छा आकड़ा है और अगले वर्ष में 7.4% के आसपास माना जा रहा है यामिनी जी समय सीमा पूरी हो चुकी है मैं अब प्रोग्राम को यहीं समेट रहा हूँ आप लोगोंने हस्तक छेप के लिए समय निकाला सहारा न्यू नेटवर्क की तरफ से आप सभी लोगों को दिल की गहराईयों से बहुत धन्यवाद दे रहा हूँ हम फिर किसी दूसर पस्त हैं लेकिन पीम इन पस्त होसलों में भी नई जान फूंकने का मादा रखते हैं और संकट की घड़ी से निपटने के साथ ही आगे की सोच हमेशा रहती है उनका साफ कहना है कि आपदा को हमें आउसर में बदलना है जिसका मसाधा उन्होंने बीते रोज देश के सामने रखा जाहिर है कि ये मसाधा कोरी कलपना नहीं बलकि लंबे मन्थन और रूप रेखा के बाद तयार किया गया है केंद्री वित्त मंत्री निर्मला सीतारवन ने आज प्रेस कॉन्फरेंस में इसका खुलासा भी किया कि पीम ने जो मसाधा रखा है वो विभिन मंत्रालियो से कई दौर की बादचीत के बाद तय किया गया है आप खुद सुनिए देश की दसा और दिसा बदलने के लिए प्रधान मंत्री का विजन क्या है कीशवी सदी भारत की हो ये हमारा सपना ही नहीं ये हम सभी की जिम्मेदारी भी है लेकिन इसका मार्ग क्या हो विश्व की आज की स्थिती हमें सिखाती है कि इसका मार्ग एक ही है आत्म निर्भर भारत हमारे हां सास्त्रों में कहां गया है एश्व पंथा यानि यही रास्ता है आत्म निर्भर भारत सात्यों आत्म निर्भर भारत की ये भगवे इमारत पांच पिलर्स पर खड़ी होगी पहला पिलर एकोनोमी एक ऐसी एकोनोमी जो इंक्रिमेंटल चेंज नहीं बलकि कौंटम जंप लाए दूसरा पिलर इंफास्ट्रक्ट्टर एक ऐसा इंफास्ट्रक्टर जो आधुनिक भारत की पहचान बने तीसरा पिलर हमारी सिस्टिम एक ऐसा सिस्टम जो बीती सताब्दी की रीती निती नहीं बलकि 21 सदी के सपनों को साकार करने वाली टेकनोलोजी ड्रिवन व्यवस्ताओं पर आधारित हो चौधा पिलार हमारी डेमोग्राफी दुनिया की सबसे बड़ी डेमोक्रेसी में हमारी वाइब्रन डेमोग्राफी हमारी ताकत है आत्म निर्भर भारत के लिए हमारी उर्जा का स्रोथ है पांचवा पिलर डिमांड हमारी अर्थे ववस्ता में डिमांड और सप्लाई चेन का जो चक्र है जो ताकत है उसे पूरी ख्षमता से इस्तेमाल किये जाने की जरुत है तो प्रधान मंत्री के विजन को पूरी देश और पूरी दुनिया ने कल देखा और जिसकी चर्चा हो रही है आज हस्तक्षेप में इतना ही लेकिन सहारा न्यू ज्यक्रवक की मुहीम है कि कोरोना से हमें लड़ाई हर हाल में जितना है हमें नाउमीद नहीं होना है हमें मायूस नहीं होना है हमें इस जंग से आगे निकलना है और हर हाल में आगे निकलना है होसला बनाए रखना अंधेरा ढल जाएगा गम की घटाओं से ही खुसियों का चांद निकलेगा हस्तक्षेप में हमें दीजिये इजाज़त कल फिर हाजिर होंगे और फिर तलाश करेंगे एक नए मुद्दे के साथ नए सवालों के साथ हस्तक्षेप की के एक नए एडिशन को सार अपराब झाल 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 झाल